नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दो और तीन अक्टूबर मकर रासी के महारासी फल के बारे में दोस्तों मालक्ष में दे दिये आपको कर्मों का बड़ा फल आने वाले दो दिनों के अंदर आप से वीका जीवन बदल जाएगा जहां दोस्तों आप सब भी कहेंगे की हे देवी मा आप इतनी बड़ी खुसखबरी हमको दे दी जहां दोस्तों दरसल दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सबकुछ गरहों का खेल है सबकुछ कर्मों का खेल है दोस्तों जैसा जिसने कर्म किया है भगवान उसको वेसा ही परिणाम देते हैं जहां दोस्तों और आपके अच्छे कर्म और आपके अच्छे पुरुस्तास्त के वज़े से आपने अपने जीवन काल में बहुती सफलताओं को प्राप्त किये हैं बहुती आपने मेहनत करके एसा चीज प्राप्त किये हैं जो किसी और वेक्ति कर नहीं सकता लेकिन दोस्तों फिर भी कुछ शमय से आप सभी के जीवनकाल में एसी समस्यां एसी आर्थिक तंगियां चल रही है जिनसे आप बहुत ही परिशान हो चुके थी लेकिन दोस्तों वो कहते हैं कि अच्छे कर्म करो और फल की चिंता मत करो जहां दोस्तों क्योंकि दोस्तों फल तो स्वें भगवान देते हैं जहां दोस्तों और आने वाले दो दिनों के अंदर मालक्षमी जी के असीरवात से आप सभी के जीवनकाल बदलेगा क्योंकि दोस्तों यह समय से स्वे मालक्ष मी आपकी कर्मों को हिशाप करने वाले हैं आने वाले दो दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में जो जो खुश खबरियां मालक्ष मी देने वाले हैं दोस्तों सुनकर आपकी होस उड़ जाएंगे जी हाँ दोस्तों आगे इस वीडियों में हम वह सभी खुश खबरियों के बार में बताएंगे आने वाले इन दिनों में आपके कौन-कौन से कारे बनने वाले हैं किनके छेतरों में आपको रास्ते खुलने वाले हैं कौन-कौन से छेत्रों में आपको लाब की प्राप्ति होगी ग्रहों की बदलती चार और मालक्ष में जिके आसिरवाद आप सब्वे के जीवन काल में परते एक छेत्र में कौन-कौन से बड़े बदलाब करेंगे साथ ही बात करें कि आने वाले या दो दिनों के अंदर कौन से महत्पुन साब्धानिया रखनी होगी जिससे दोस्तों आप अपने आने वाले जीवन काल को और भी ज़्यादा बेहतर बना पाएंगे तो दोस्तों आज का यह वीडियो ग्रह गोचर पर निर्मित आप सभी के लिए बहुती ज़्यादा लाप प्रत होने वाले हैं इसलिए दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अन तक जरूर देखें दोस्तों यकिन के साथ कहता हूँ कि आपका जीवन बदल जाएगा जहां दोस्तों इस बात की गारंटी है दोस्तों स्वयम मालक्षमी कहते हैं कि तु मुझ पर यकिन कर अपने रास्ते पर चलता जा तेरे साथ कोई है या नहीं है इस बात की फिक्र मत कर क्योंकि इस बात की फिक्र मैं करूंगी कि तुम्हारा कर्म जेसा होगा तुम्हारा साथ भी वेसा होगा जहाँ दोस्तों दोस्तों इतियास गवा है कि मा लक्षमी अपने भक्तों को कभी भी निरास नहीं करती क्योंकि वह मा है और दोस्तों मा की मामता ही कुछ और होती है जहाँ दोस्तों जो भी उनके दर पर जाते हैं उनका मनुकामना स्वाइम कुरा करते हैं और दोस्तों आने जरूर देखें तो यह दोस्तों इसके साथ बात करते हैं स्रीकृष्ण जी के अच्छे ग्यान से एक अच्छे विचार से जो कि दोस्तों आपको इन दुनों में एक इक्छा सक्ति जागरित करेगी कि दोस्तों भगवान स्रीकृष्ण जी काते हैं कि कुछ लोगों को इसलिए जरीरी हो जाता है कि अगर हम उन्हें ना छोड़ें तो वो हमें कहीं का नहीं छोड़ती जहां दोस्तों या बात अगर आपको अच्छी लगी हो तो एक लाइक अवश्य करें साथी साथ दोस्तों भगवान यह भी काते हैं कि कभी भी अपने जीवन काल में आगे बढ़ रहे हो मेहनत कर रहे हो अगर आपको सफलता भी मिली है तो उन सफलताओं पर कभी भी घमन मत करना क्योंकि घमन भगवान का आहार होता है जहां दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि अपने रूप और रूपे का कभी भी घमन मत करना क्योंकि मौर को उनके पंखों का बोज ही उचा नहीं होने देता जहां दोस्तों गर यहां बातें आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और इनके लिए लिख दें जैस्रिक्रिशन राधे राधे तो आई दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले अगले दो दिनों के अंदर में मालक्षमी जी के असिरवात से आपके नसीर में क्या-क्या लिखा है आपके घर के माहल में, परवारी चीवन में स्वास्त बिजनस बेपर में, क्या-क्या उपलब्दी कामियाभी आपको मिलने वाली है। बात करते हैं पूरी विश्तार से। अधिक बहतर बनाने के लिए आप कुछ शंकल्प करेंगे और काम्याबी रहेंगे विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई से समंदित विश्यों में आरही दिकत्य दूर होगी दोस्तों आज किसी धार्मी अस्तल पर जाने का प्रोग्राम बनेगा जिसे तन और मन दोनों पर बोलेत रहेगा किसी ने कार की सुरुवात करने में परवावसाली विक्ति का उजित सहयोग मिलेगा कोई शापना शकार करने के लिए ग्रेशिती बहुत ही आनुपूल है दोस्तों अभी तक जो आपने अपने अपनी कारे सेले में परिवर्तन की योजना बनाई थी उन पर अमल करने का उचीत समय है जमिन जाईदा से समधे चल ही दिकतने दूर होगी घर में समधियों का आगबन तथा मेल मिलाव घर के बातारों को शुक नमा बनाएगा अपने अपने उपलब्दियों और उमीदों से समधे जो सपने सजोई थे वा काफी हद तक पूरे होने वा पिछले कुछ समय से आपने अपने व्यक्तितों को निखारने के लिए जो प्रयास किये हैं उसके सकारत्मों परनम सामने आएगे परिवार और समाज में भी आपकी च्छबी निखरेगी इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ शाबदनिया भी देख कर चलन करने से पाली उसके बार में पूरी जानकारी हासिल करना बहुत ही जरूरी है नुकरी पेसा लोग अधिकारी थब बॉस के साथ अपने समंदों में खटासना आने दें घर का माहौल ववेस्तित तथा अनुसासित रहेगा वहरी वेक्तियों के घर के मामल में हस्तेशेप ना की उमीद है आज अपने उर्जा और मार्केटिंग से अमधी कार्यों तक पेमेंट यादी कलेट करने में लगाएं आर्थिक नजरिये से दिन आच्छा है पर अधिनस्त कर्मचारियों की किसी गलती की वज़े से नुकसान भी हो सकता है इन पर आप बहुत ही ध्यान दें दोस कारेच छेतर में मेहनत के मुतावित अच्छे नतीजे भी मिल सकते हैं किसी भी तरह के पेपर वर्क को बहुत साबधानी से करें प्रोपर्टि के बिजनस में फायदा होने की योग बन रहे हैं मेडिया था ओनलाइन गति विदियों के मादम से अधिक से अधिक वेबसाइक जनकारिया हासिल करें दोस्तों अपने निजी सपनों और महतक कांग्छाओं की पूर्ति के लिए प्रयत करने का अनुकुल समय है किसी पारवारी मुद्य की विचार्स में आपकी उपस्ति विश्यस रूप से बहुती महतपून रहेगी भवी समन्दी निवेश करना परवारिक छेतर में आपका रूतवा बढ़ेगा वहीं दोस्तों आपके लव लाइप के बारे में बात करें तो पती पतनी के बीच घर की किसी समस्या को लेकर वेचारित मत भेद रहेंगे प्रहम समन्द में एक दूसरे के परति समान की भावना रहेगी पती पतनी परवा पतनी कार में समय लगाने से शुकुन मिलेगा वास्तर ठेक रहेगा परन्तु वर्तमान बतारवन की बज़े से अपना खान पान और दिन्चारिया में समयत रखें जिस दो बात करताब के उपाय के बारे में दोस्तों मालक्षमी को ये फूल अती प्री है और मालक्षमी इसा करने से घर में सुक समर्दी आती है और तरकी के योग बनती है दोस्तों सुकुरवार के दिन घर के बने हुई पहली रोटी गाय को खिला दें इसे आपकी धन आवक बढ़ेंगे मैं दोस्तों आप बात करता आपका भागे साली रंग और भागे साली आंक क्या है दोस्तों आपका भागे साली रंग पीला है और भागे साली आंक छे है दोस्तों मालक्षमी जी की आशिर्वात आप सभी को प्राप्त हो सची दिलशे कमेंट बॉक्स में जय मालक्ष मी जरूर लिखें और वीडियो को लाइक सेर जरूर करें धन्यवाद